हेलो दोसो नमस्ती मैं आप सब का स्वागत करते हूं माइ सोल फैमली माइ वीवर्स माइ सेस्क्राइबस काड ब्लेस यू तो चलिए मैं देखती हूं आपके पार्टनर के डिफ इमोसंस क्या है आपके लिए उनके ट्रू इंटेंशन क्या है आपके लिए जो वह कहना चाहते और वह कहनी पा रहे हैं क्या उनके दिल और दिवांग में चल रहा है आपके लिए तो चलिए मैं देखती हूं आपके पार्टनर की ट्रू इंटेंशन डीप इमोसंस क्या है आपके लिए इस रिस्ते को लेकर उनके मन में कैसी बाते चल रही है क्या वह कहना चाहते हैं जो आपके लिए उनके मन में deep emotions and two intention. इंचरस प्लीज़ काईट करें. इंचरस प्लीज़ काईट करें. इंचरस प्लीज़ काईट करें. और आपके पार्टनर क्या चाहा हैं? आप देख सकते हूँ six of wands के एनर्जी है. तो तो आपने इस काड को देखा, मैं इस काड को यहां रखती है, Six of Wands ठीक है, और यहां पे, Knight of Swords, तो चलिए यहां आपके पार्टन, आपके तर बढ़ना भी चाहते हैं, विक्तरी चाहते हैं, आप काड देख रहे हो, कि काड किती खुषवत निकल कर आई है, और Six Number Card है, यानि इंपोर्टन नमबर आपके लिए जो आ रहा है, Six की Vibration है, Six, Six की Vibration बहुत स्ट्रोंग है, किसी के लिए त्री नमबर इंपोर्टन है, किसी के लिए तू नमबर इंपोर्टन है, किसी के लिए वन नमबर और फाइम नमबर, यह सारी नमबर जो है, आप सब के लिए इंप बर्थ हो सकता है फरवरी माह जनवरी या आपकी परसन का जनवरी फरवरी माह का बर्थ हो सकता है या फिर आप दोनों मिले हो या आप दोनों का कॉम्निकेशन उस दिन हुआ हो और यहां मार्च का महीना भी इंपोर्टेंट है जून का महीना इंपोर्टेंट है जुलाई का म मेंने आपको बता दिया और जो मन्त है मैंने वो बता दिया आपका वर्थडे हो सकता है यह आप दोनों मिले हो यापकी marriage हुई हो या खासत्रे हो जो आप करते हो ठाट है तो महीन भी मैंने बता दिया यहाँ पे जनवडे भी फरवरी भी है मार्च भी है, सेप्टेंबर भी है, तो सारे नमबर्स हैं, लेकिन आप लोग ले नमबर जो माइने रखता है, उसको जरूर रखें, ठीक है, और किसे के लिए दिशंबर का महिना बहुत स्ट्रॉंग है, ठीक है, देखें, आपके परसन की वाइबरेशन पहले ही कार्ड में निकली है, वो आपके तरफ तेजी से बढ़ना चाहते हैं, और इस लिस्ते में विक्री प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है, देखें, इस वक्त इस परसन के मन में, इस वक्त क्या एनी टाइम, उनकी दिल और दिमांग में हर बक्त चाहता है, यह टाइम लेसे रिरिन को कि जब भी आप सामने देख रहे हो, यह वीडियो आ रही है, आपके लिए रेजनेट होईगी, तो यहापे शिक्स ओव वांड के एनरजी है, तो इस परसन के अंदर में क्या हो रहा है, आपके साथ इस रिस्ते में यह विक्री चाहरे है, क्यों चाहरे है, कॉम्पर्माइस च किया है, तो कभी-कभी इस इमोशन को फिल करते हुए, कभी-कभी बहुत ज़्यदा टूटा हुआ फिल कर रहे है, ठीक है, खुद के लिए जी रहा है, लेकिन आपके लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे है, ऐसा वो कह रहे है, मैं खुद के लिए जी रहा हूँ, जी रहा हू मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ तो यहां आपके पार्टनर बदलाओ चाहते हैं चेंड चाहते हैं ठीक है खुदी के लिए आपके लिए जीना चाहते हैं देखिए उन्हें एहसास हो रहा है क्योंकि यह deep emotions है जो heart to heart conversation हो रहा है देखिए यहां आपके person कहना चाहते हैं कि हम दोनों को ही इस रिष्टे में हम दोनों को ही जरूरत है हम दोनों को ही एक दुसरे के प्यार की सरुवत है साथ आप लोग में इस वग हो सकता है किसी तरह का no contact situation हो या हो सकता है कि वो मनाने की कोसिस करें वो आप मानने रहे हैं या फिर आपने बहुत कोसिस की है इस person को समझाने की उन्हें रोकने की ठीक है और आपने सहा भी है कभी उनका गुसा भी बहुत सहा है आपने तो इस person को ऐसा लग रहा है कि साथ आपने जितना सहा है न वो कोई नहीं ही सह सकता लेकिन एक दूसरे को समझते हो, इसलिए इस रिष्टे में ये विक्ट्री चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर आपके परसन कहना चाहते हैं कि दिस तरह का मेरे लाइफ में प्रेशर चल रहा है, जिस तरह ये mentally, physically या problems, किसी तरह का losses चल रहा है, चाहिए life में हो, career में हो, family के साथ हो, parents के साथ हो, even कि इसी toxic relationship के साथ हो, या finance को लेकर हो, देखिए आपके partner के अंदर गुसा के साथ, mentally, physically बहुत तरह से losses से गुजर हैं, लेकिन इसे कह सकते हैं, majorship, ठीक है, तो ये person को एहसास हो रहा है, और इस person को लग रहा है कि मुझे अपने अंदर बदलाव लाने की जर इस person को ये लग रहा है कि साथ, आपने move on कर दिया, लेकिन चाहा कर भी इनके दिली एक्षा है कि आप उनसे move on ना करें, ठीक है, लेकिन इनके मन में कि साथ मैं तुम्हारे लाइक नहीं हूँ, अगर आप दोनों के बीच में बहुत स्ट्रॉंग कोई आया है, पहले था, य अगर एंट्री किया है, तो आपके person कहना चाहते हैं कि अगर तुम चाहती हो या चाहते हो कि इस रिसे से move on कर दूँ, तो तुम्हारी इक्षागर दिल तुम्हारा कहता है, तो तुम move on कर सकते हो, या कर सकती हो, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो, बट कभी- पैंजिकल थे, तो लॉस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इनकी एनरजी खुद की इतनी है, अपने एनरजी को ट्रिगर करते हैं, आप पर डाउट करते हैं, और कभी-कभी आपके person किसी और third party के बात में भी आते हैं, तो third party के बात में जो आते हैं, तो आज ये confused है, चाहे वो साथ से फोकस आपना है कि उन्हें आप से मिलना है बात करना, यानि कि आपको मनाना चाहते हैं, कॉम्मिनिकेशन करना चाहते हैं, ऐसी दिले इक्षा उनकी हो रही है, उनको लग रहा कि आप अपनी life में आगे बढ़ना चाहते हो और बढ़ भी रहो, ठीक है, तो आप अप पिर भी आप उन्हें प्यार दे, चाहे आप लोग में कोई भी confusion हो, या आपने हो सकता है कि आपने कहीं ने करने की move on करने की कोशिस, कि move on मिंस क्या, आपने अपने पर focus करना चुरू किया है, लेकि इस person के अंदर आप देख रहे हो, कि बार बार एकी बात को ये trigger कर रहे है क्योंकि ये अधूरा feel कर रहे हैं, वो आपको महसूस कर रहे हैं, और ये कहना भी चाहते हैं कि इनके जिन्दगी में आपकी कितनी अहमियत है और कितनी जरूरत है, ये साइद मैं तुम्हें समझा नहीं पा रहा हूँ, ये प्यार का हैसास है, ये feelings है, तो ये changes मैं देख प क्या हो रहा हैं, इनके अंदर कुछ बाते हैं, जो इनको ट्रिगर कर रहे हैं, वो कौन, five of sorts की बात है, क्योंकि थोड़ा ego, थोड़ा attitude, थोड़ा jealous की भाबना है इस person में, लेकिन अगर आप अंदेखा कर रहे हैं, तो इन्हें लगा कि मैं अंदेखा हो रहा हूँ, लेकि म आप समझ सकते हो कि उन्हें आपका साथ चाहिए, प्यार चाहिए, मुझे जीने के लिए तुम्हारे हम सफर चाहिए, तो ये वाली vibration है, लेकिन painful situation में बहुत strong आप देख सकते हो, यहाँ पे लिब्राइक्रिस जमनाई है, क्याप्रिकॉर्ण टॉर्स वर्गो है, पाइसस क कोई भी इंसान आया है, या कोई इनको रोकनी की कोसिस करता है, ये इनकी परशानी और मजबूरी है, ठीक है, लेकिन क्या है न, कि ये परसंद चीजे तो चाहतने हैं, सब कुछ करना, अगर आप लोग में कुछ भी प्रॉब्लम सो रही है, इनके दिल में है, कि आपके वे बिल्कुल अधूरे हैं, और कुछ वेर्स मुझे लगता है, अभी बहुत सार वेर्स के पार्टनें अभी भी थर्ट पार्टी इशू में इन्वाल्व हैं, ठीक है, लेकिन ये क्या करें, मैं खुद के लिए जी रहा हूं, किसी और के लिए नहीं, लेकिन आपका साथ उन् अभी हैं, और थर्ट पाटी इनके लाइप में तो है, अब पैरेंस भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, लेकिन उन्हें ऐसा लग रहा है, कि आप दोनों के बीच में, आपके लाइप में, कोई तीसा इंसान एंटरी किया है, टीक है, उन्हें ऐसा लग रहा है, और इस précisए स आगे बढ़ना चाहिए तो कुछ वर्स आपने ऐसा डिसिजन लिया है तो काफी प्रेशर से भी गुजरे हो कुछ लोग को अभी प्रेशर हो सकता है मुझे ऐसा दिख रहा है लेकिन कोई नहीं यहां पर आपके पार्टन विक्ट्री चाह रहे हैं और मैं काड से एक काड और किलियर कर दोंगी ठीक है विक्ट्री चाह रहे है लेकिन उनके ट्रू इंटेंशन में अक्शन क्या दिख रहा है यह भी देख लूँ आक्शन क्या दिख रहा है क्योंकि 66 की वाब्रेशन है तो 66 क्या होता है कॉम्पर्माइज बैलेंस यानि रिष्टे में खुसियां तो इनके अनर्जी में भी देख लूँ नेक्स एक्शन प्रेस्काइट करें देखिए आप लोग रिलेशन्शिप में इस वक सकसे चाहिए विक्ट्री चाहिए लेकिन आपके रिलेशन्शिप में काफी प्रॉब्म चल रहे हैं ठीक है हो सकता है कुछ समय पहले से या सिक्स मन प्रॉब्म चल रहा है तो नेक्स एक्शन में बात रही विक्रीत हो चाहिए लेकिन इस वक्त वह स्ट्रॉंग डिश्ट्री या नहीं ले पा रहा हैं इस टक हैं बट उन्हें आपको सपोर्ट करना चाहिए वह इस वक्त आपके बारे में मिलना चाहते हैं फ्यूचर प्ला करना है एक नई सुरुबात करनी है और एक ट्रांस्फरमेशन भी है और यह फ्यूचर प्लानिगी भी कर रहें कमिटमेंट से रिलेटेड भी आपके साथ रहना भी चाहते हैं और हो सकता है तो यह बहुत जल्द आपसे माफी भी मांगें ठीक है ऐसी एनर्जी यहां इनकी दिख रही है तो यह परसन के अंदर सेलिवरेशन भी है तो यह आपसे मिलना चाहते हैं टाइम स्पेंट करना चाहते हैं लेकिन कुछ ऐसी बाते हैं जो आपको समझाना चाहते हैं यहां पर दोनों को समझने की ज़रुवत है ठीक है तो बहुत सारी विएर्स आपके पार् इस रिश्टर की एहमित उन्हें हो रही है और आपसे कुछ कहना भी चाहते लेकिन बाबु मैंने क्या बोला स्ट्रगल अभी है लेकिन एक नई शुरुआत चाहरे हैं आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और आपके तरफ ट्राबल भी करना चाहते हैं तो यह है कुछ का वचारे हैं ऊई पने नहीं आपके साथ तरफ टो बेुझ सेटाव